अयोध्या के राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा को लेकर अनुष्ठान जारी है। सूत्रों के हवाले से सामने आया है कि प्रधानमंत्री मोदी ने राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए जो 11 दिन का अनुष्ठान रखा है, उसमें वो जमीन पर कंबल बिछाकर सोते हैं और सिर्फ नारियल पानी ही पीते हैं। आपको बता दें कि मोदी ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के लिए विशेष अनुष्ठान के लिए पूछा था, जिसका अब वह पालन कर रहे हैं। शास्त्रों में देव प्रतिमा प्राण प्रतिष्ठा एक विशद और लंबी प्रक्रिया है। इसके लिए बहुत विस्तृत नियम बताए गए हैं, जिनका प्राण प्रतिष्ठा के कई दिन पहले से पालन करना होता है। एक राम भक्त के रूप में प्रधानमंत्री जी राम मंदिर निर्माण और प्राण प्रतिष्ठा के प्रति एक आध्यात्मिक साधना के भाव से समर्पित हैं। उन्होंने तय किया कि अपनी तमाम व्यस्तताओं और जिम्मेदारियों के बावजूद वो प्राण प्रतिष्ठा के दिन और उसके पूर्व के सभी नियमों और तप चार्य को उतना ही दृढ़ता के साथ पालन करेंगे जैसा कि शास्त्रों में निर्देश दिया गया है।
राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा से पहले कुछ संतों के मार्गदर्शन में मैं अपने यम नियमों में व्यस्त हूं और उसका मैं बड़ी कठोरता से पालन भी करता हूं और आप सबके आशीर्वाद से इन 11 दिनों में मैं वो साधना कर पाऊं ताकि मेरी कोई कमी न रह जाए। और इस पवित्र कार्य को करने का मुझे जो अवसर मिला है, साक्षी भाव से आपके आशीर्वाद से वहां जाऊंगा।